नमो बुद्धा हाया कारकम्य उपस्तित केंद्रिय मंत्री बंडल के में सदस्या सिवान के रंडीजु जी जी किसंडेडी जी अर्जुन राम मेगवाल जी मिनाक्षि लेकी जी इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कान्पोरेरिस्ट के सेकेरेटरी जेनरल देश विदेश से हाँ पधारे और हमारे साथ जुड़े हुए सभी पुझ्य पिक्षुगन अन्य महानुभाव देवियो और सज्जनो ग्लोबल बुद्धिस्ट समीट के इस पहले आयोजन में आप सभी दुनिया के कोने कोने से आये हैं बुद्ध की इस धर्ति की परंपरा है अतिति देवो भवा अर्थात अतिति हमारे लिए देवता के समान होते हैं लेकिन भगवान बुद्ध के विचारों को जीने वाले इतने व्यक्तित्व जब हमारे सामले हो तो साक्षात बुद्ध की उपस्तिती का एहसास होता है क्योंकि बुद्ध व्यक्ति से आगे बढ़कर एक बोध है बुद्ध स्वरूप से आगे बढ़कर एक सोच है बुद्ध चित्रन से आगे बढ़कर एक चीतना है और बुद्ध की ये चीतना चिरंतर है निरंतर है ये सोच सांस्वत है ये बोध और विस्मर्णिय है इसलिए अज जितने इतने अलग-अलग देशों से इतने अलग-अलग भावगोलिक सांस्कृतिक परिवेश्य लोग यहाँ एक साथ उपस्तित है यही भगवान बुद्ध का वो विस्तार है जो पूरी मानुवता को एक सुत्र में जोडता है हम कलपना कर सकते हैं दुनिया के अलग-अलग देशों में बुद्ध के करोडों अनुवाईयों का यह सामर्त जब एक साथ कोई संकल्प लेता है तो उसकी उर्जा कितनी असीम हो जाती है जब इतने सारे लोग विश्व के बहतर भविश के लिए एक विचार के साथ काम करेंगे तो भविश निश्चित रुप से भव्य ही होगा और इसलिए मुझे विश्वास है पहली ग्लोबल बुद्ध समीट इस दिशा में हम सभी देशों के प्रयासों के लिए एक प्रभावी मंच का निर्मान करेगी मैं इस आयुजन के लिए भारत के सांस्कृतिक मंत्रा लए और इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फेंटरेशन को रुदय से बथाई देता हूँ साथियों इस समीच से मेरे आत्मिय लगाव के एक और भज़ए है मेरा जन्म गुजरात के जिस वर्णगर अस्थान में हुआ है उस थान का बउद धर्म से गहरा नाता रहा है बड़नगर से बउद धर्म से जुड़े अनेक पुरातात्विक साक्ष मिले है कभी बउद यात्री वियन संग ने भी बड़नगर का दोरा किया था और यहां पर मैंने जब प्रदर्शनी देखी एस्केवेशन में जो चीजे लगी है बहुत सारी चीजे विस्तार से यां रखी हुई है और सहियोग देखिये कि जन्म में मेरा बड़नगर में हुआ और काशी का मैं सांसद हूँ और वहीं सारणाद विस्तीद है साथियोग ग्लोबल बुद्धिस समीट की मैजवानी का एक ऐसे समय में हो रही है जब भारत ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये भारत अपनी आजादी का अमरत महसों मना रहा है इस अमरत काल में भारत के पास अपने भविश्य के लिए बिशाल लक्ष भी है और वैस्वी कल्यान के लिए नए संकल्प भी है भारत ने आज अनेक विश्यों पर विश्व में नई पहल की है और इसमें हमारी बहुत बड़ी प्रिर्णा भगवान बुद्ध ही है साथियों आप सभी परिचीत है कि बुद्ध का मार्ग है परियक्ती, पटिपत्ती और पटिवेद याने थियरी, प्रैक्टीस एंड रियलाइजेशन पिछले नव वर्षों में भारत इन तीनों ही बिंदों पर तेजी से आगे बढ़ रहा है हमने भगवान बुद्ध के मुल्यों का निरंतर प्रसार किया है हमने बुद्ध की सिख्षाओं को जन जन तक पहुचाने के लिए एक समर्पन भाव से काम किया है भारत और नेपाल में बुद्ध सर्कीट का विकास हो सारनात और कुशिनगर जैसे तीर्थों के काया कल्प के प्रयास हो कुशिनगर इंटरनेशनल एरपोर्ट हो लुम्बिनी में भारत और IBC के सयोग से इंडिया इंटरनेशनल सेंटर फ़र बुद्धिस कल्चर और हेरिटेज का निर्मान हो भारत कैसे हर काम में पटी-पत्ती की प्रेनना शामिल है यह भगवान बुद्ध की शिक्षाओं का पटी-वेद ही है कि भारत विश्व के हर मानव के दुख को अपना दुख समझता है दुनिया के अलग-अलग देशों में पीस मिशन्स हो या तूर्किये के भुकम जैसी आपदा हो भारत अपना पूरा सामर्ख लगा कर हर संकट के समय मानवता के साथ खड़ा होता है ममभाव से खड़ा होता है आज भारत के 140 करोड लोगों के इस भावना को दुनिया देख रही है समझ रही है और स्विकार भी कर रही है और मैं मानता हूँ इंट्रनेशनल बुद्धिज कन्फरेंडरेशन का ये मंच इस भावना को नया विस्तार दे रहा है ये हम सभी लाइक माइंडेड एंड लाइक हार्टेड देशों को एक परिवार के रूप में बुद्ध धम्म बुद्ध धम्म और शांती के विस्तार के नए आउसर देगा बरतमान चुनोतियों को हम किस तरह से हैंडल करते हैं इस पर चर्चांग अपने आप में न केवल प्रासंग ही है बलकि विश्व के लिए इसमें उम्मीद की कीरण भी समाहित है हमें याद रखना है कि समस्याओं से समाधान की यात्रा ही बुद्ध की यात्रा है बुद्धने महल इसलिए नहीं छोड़ा था क्योंकि उन्हें कोई कर्ष्ट था बुद्धने महल राजसी ठाट बाट उसे इसलिए छोड़ा था क्योंकि उनके लिए उपलप्त सब सुख सुविधाओं के बाद भी दूसरों के जीवन में दुख था यदि हमें विश्व को सुखी बनाना है तो स्वसे निकल कर संसार संकुची सोच को त्याग कर समगरता का ये बुद्ध मंत्र ही एक मात्र रास्ता है हमें हमारे आसपास गरीबी से जूज रहें लोगों के बारे में सोचना ही होगा हमें संसाधनों के अभाओं में फसे देशों के बारे में सोचना ही रहेगा एक बहतर और स्थीर विश्व की स्थापना के लिए यही एक मार्ग है यही आवशक है आज यह समय की मांग है कि हर व्यत्ती की हर राश्त की प्राथ्मिक्ता अपने देश के हित के साथ ही विश्व हित भी विश्व हित भी हो ग्लोबल वर्ल इंट्रेस भी हो साथियों ए बात सर्वस्विकारिय है कि आज का यह समय इस सदी का सबसे चैलेंजिंग समय है आज एक और महिनों से दो देशों में युद्ध चल रहा है तो वही दुनिया आर्थिक अस्थिर्ता से भी गुजर रही है आतंकवाद और मज़भी उन्माज जैसे खत्रे मानवता की आत्मा पर प्रहार कर रहे है क्लाइमेट चेंज जैसी चिनोती पूरी मानोता के अस्तित्व पर आफ़त बनकर मंडरा रही है ग्लेशियर्स प्रिगल रहे हैं एकोलोजी नस्ट हो रही है प्रजातियां बिलुक्त हो रही है लेकिन इस सब के बीच हमारे आप जैसे करोडों लोग भी है जिने बुद्ध में आस्ता है जीव मात्र के कल्यान में विश्वास है यह उमीद यह विश्वास ही इस धर्ती की सबसे बड़ी ताकत है जए यह उमीद एक जूट होगी तो बुद्ध का धम्व विश्व की धारना बन जाएगा बुद्ध का बोद मानवता का विश्वास बन जाएगा साथियों आधुनिक विश्व की ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान सेक्डों वर्ष पहले बुद्ध के उपदेशों में हमें प्राप्त न हुआ हो आज दुनिया जिस युद्ध और असांती से पिडित है बुद्ध ने सदियों पहले इसका समाधान दिया था बुद्ध ने कहा था जयन वेरन पसवती जयन वेरन पसवती दुखन सेती पराजितो उपसंतो सुखन सेती हित्व जय पराजय अर्थान जीत बैर को जन्म देती हैं और हारा हुआ व्यक्ति भी दुख की निंद सोता है इसलिए हार जीत लड़ाई जगडाई ने छोड़ कर ही हम सुखी हो सकते हैं भगवान बुद्ध से ने युद्ध से उबरने का रास्ता भी बताया है भगवान बुद्ध ने कहा है नहीं वेरेन वेरानी सम्मन तिध उदाचन अवेरेन च सम्मन ती एस धम्मो सनंतनो अर्थात वैसे बहुत बढ़े कम शब्दों में बात होता ही है वेर से वेर शांत नहीं होता है वेर अवेर से शांत होता है भगवान बुद्ध का वचन है सुखा संग्यस्य सामग्डी समग्गानम तपो सुखम अर्थात संगों के बीच एकता में ही सुख समाही थै सभी लोगों के साथ मिल जुलकर के देने में ही सुख है साथियों हम देखते है आज अपने विचारों अपनी आस्था को दूसरों पर थोपने की सोच दुनिया के लिए बहुत बड़ा संकट बन रही है लेकिन भगवान बुद्ध ने क्या कहा था भगवान बुद्ध ने कहा था अत्तान मेव पठनम अत्तान मेव पठमन पति रूपे निवे सहे यानि कि पहले खुद सही आचरन करना चाहिए फिर दूसरे को उपदेश देना चाहिए आधूनिक यूग में हम देखते हैं कि चाहे गांदी जी हो आप फिर विश्व के अनेक लीटर्स उन्होंने इसी सुत्र से प्रेणा पाई लेकिन हमें याद रखना है बुद्ध सिर्प इतने पर ही नहीं रुके थे उन्होंने एक कदम आगे बढ़कर कहा था अप दीपो भवा यानि ये जो आगे का वाक्य है वो ही तो सबसे बड़ा आधार है अप दीपो भवा यानि अपना प्रकास स्वयम बनो आज अनेकों सवालों का उत्तर भगवान बुद्ध के इस उपदेश्ट में ही समाहित है इसलिए कुछ साल पहले सयुक्त राष्ट में मैंने गर्व के साथ कहा था कि भारत ने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये है जहां बुद्ध की कनुरा हो महां संगर्स नहीं समन्वे होता है अशांती नहीं शांती होती है साथियों बुद्ध का मार्ग भविश्य का मार्ग है सस्टेनेबिलिटी का मार्ग है अगर विश्व बुद्ध की सीखों पर चला होता तो क्लाइमेट चेंज जैसा संकट भी हमारे सामने नहीं आता यह संकट इसलिए आया क्योंकि पिछली शताब्दी में एक देशों ने और कुछ देशों ने दूसरों के बारे में आने वाली पीडियों के बारे में सोचना ही बन कर दिया दसकों तक वो यह सोचते रहे कि प्रकूति से इस छेड़ छाण का प्रभाव उनके उपर नहीं आएगा वो देश इसे दूसरों के उपर ही डालते रहे लेकिन भगवान बुद्ध ने धम्म पदमे स्पस्त रुप से कहा है कि जैसे बुन्द बुन्द पानी से घड़ा भर जाता है वैसे ही लगातार की हुई गल्तियां विनास का कारण बन जाती है मानवता को इस तरह सतर्क करने के बाब बुद्ध ने ये भी कहा कि अगर हम गल्तियों को सुधारे लगातार अच्छे काम करें तो समस्याओं के समाधान भी मिलते है माव मैयेत पुन्यस न मन तन आग मिस्तती उद बिंदू निपाते न उद कुम्भो पी पुरती धीरो पुरती पुन्यस थोकम थोकम पी आजिनन अर्थाप किसी कर्म का फल मेरे पात नहीं आएगा ये सोज कर पुन्य कर्म की अहवैलना न करें बुन्द बुन्द पानी गिरने से घड़ा भर जाता है ऐसे ही थोड़ा थोड़ा संचय करता हुआ दीर व्यक्ति पुन्यस से भर जाता है साथियों हर व्यक्ति का हर काम किसी ना किसी रूप में धर्ती को प्रभावित कर रहा है हमारी लाइफ स्टाइल है चाहे जो हो हम जो भी पहनते हो हम जो भी खाते हो हम जिस भी साधन से यात्रा करते हो हर बात का प्रभाव होता ही होता है फर्ग पढ़ता ही पढ़ता है हर व्यक्ति जल वायू परिवर्तन की चुनवतियों से लड़ भी सकता है अगर लोग जादुरुख होकर अपनी जीवन शैली में बढ़लाव करे तो इस बड़ी समस्यावे से भी निपटा जा सकता है और यही तो बुद्ध का मार्ग है इसी भावना को लेकर भारत ने मिशन लाइफ की शुरुवात की है मिशन लाइफ याने लाइफ स्ट्राइल फ़र एन्वार्मेंट ये मिशन भी बुद्ध की प्रिणाओं से प्रभावित है बुद्ध के विचारों को आगे बढ़ाता है साथियों आज बहुत आवशक है कि विश्व कोरी भावतिक का और स्वार्थ की परिभासाओं से निकल कर भवतु सब्मंगलम इस भाव को आत्मसाथ करे बुद्ध को केवल प्रतिक नहीं बलकि प्रतिबिंब भी बनाया जाए तभी भवतु सब्मंगलम का संकल्प चरितार्थ होगा इसलिए हमें बुद्ध के वचन को याद रखना है मांग निवत्थ अभिक्कम यानि दुनाओ टन बैक गो फॉरवर्ड हमें आगे बढ़ना है और लगातार आगे बढ़ते जाना है मुझे विश्वास है हम सब साथ मिलकर अपने संकल्पों को सिद्धी तक लेकर जाएंगे इसी के साथ आप सभी को एक बार फिर हमारे निमंत्रन पर यहाँ पधारने के लिए अभार भी व्यक्त करता हूं और इस दो दिवसिये विचार विमर्थ से मान वता को नए प्रकाश मिलेगा, नए प्रिना मिलेगी, नए शाहस मिलेगा, नए शामर्थ मिलेगा यही भावना के साथ मेरी आप सब को बहुत बहुत स्चुप कामनाय हैं नमो बुद्ध आया